नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चैनल टोपर नेक टिप्स मैं हूँ धरमभीर सिंग आज मैं आपको एक ऐसे विदेशी फल के वारे में बताऊंगा जो कि थेख थोक मार्केट में या मंडी में 250 रुपए प्रती किलोग्राम की रेट से या यूं कहें कि 25,000 रुपए क बिखता है और फुटकत दुकानों पर हुआ है 400 से 500 रुपए किलो में बिख रहा है इसका नाम है ड्रेगन फ्रूट ड्रेगन फ्रूट इसराइल, वियतनाम, थाइलेंड तथा स्री लंका में काफी पॉपूलर है अब हमारे देश में भी इसकी मांग बढ़ने लगी है ल के रूब में खाया जा सकता है और जैम, जैली, आइस्क्रीम, जूस और वाइन भी बना सकते है इसके द्वारा इसके और भी अनकई फाइदे हैं जैसे कि ड्रेगन फ्रूट डाइबटीज को कंट्रॉल करता है, कॉलिस्टॉल को कम करता है और थेराइटिस से बचाता है, अस्तमा से लड़ता है, बुडापे का असर भी कम करता है, और एक अच्छा एंटी ऑक्सिडेंट का ये उत्तम सुरुत माना गया है, तथा बजन भी नियंत्रित करता है, इन सब फाइदों को देखते हुए तेजी से ड्रेगन फ्रूट की मांग बढ़ रही है, ये फसल कि जिन्होंने ड्रेगन फ्रूट की खेती की सुरुवात कर दी है, लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दू, कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, उस पर किलिक करके आप हमारे चै जिसने ड्रेगन फ्रूट की खेती की सुरुवात की है, मेरा नाम देवी द्याल है, और मैंने एक न्यू एगरिकल्चर खेती की, मेडिसन खेती की सुरूवात करना की सुरूवात की है, जिसका नाम ड्रेगन फ्रूट है, ये एक्चुली इजराइल, धाईलेंड और अन्य देशों में पाये जाता है इसका फर्ष्ट बार मैंने उत्तर विदेश में करने की सोची है ये सोच मैंने एक बार मैं अपनी कंपनी के टूल से घूमने के लिए इजरायल गया था वहाँ पर मेरे को एक नरसरी के बारे में पता चला जिसमें बहुत सारे बिदेशी फलों की जानकारी दी जा रही थी जिसमें एक ड्रेगन फूट भी था ये ड्रेगन फूट कैप्टस फैमली का पौदा है जिसके माद्यम से मैंने वहाँ से दो प्लांट लेके आया और उनसे मैंने याँ पर यहां पर करके देखा तो मुईरों को लगा कि यहां का एंवायरमेंटल और अपने जमीन और जमीन का पी एच और यह सब कुछ यह पौदा कबर कर सकता है उसके बाद मैंने इस वार अपने यहां पर नंगला केवल में इसकी खेती करने की सोची है और एक वीगा खेत में कर 300 प्लांट लगा हुए हैं फूड का पौदा है जो साइज में सेपेंट साइज में करीब 6 इंच का में जब लेके आया था तहा मेरे को 6 इंच का मिला हुआ था जब मैं इसे 18 जून को लगा हुआ था और आज 21 जुलाई है 21 जुलाई तक यह करीब 8 इंच का कवर हो गया है लेके आया हुआ हूँ इस पौदेख्या प्राइज मेरे को यहां पर आगे भाड़ा से 65 रूपीज पड़ा है और यह पौदा एक सीमेंट और लकडी आप लोहे का पिलर लेकर गाड़ा जाता है जिस पिलर पर साइड से एक दो तीन और चार चार प्लांट लगाए जाते हैं यह पिलांट साइड से इस पर कवर होते हैं और यह इस पर टेप लगागे चिपकाया जाता है या इसे आप रिस्टी से या किसी तार से बहां सकते हैं उपर जाके यह पांच फुट तक का उपर पिलर होता है आप इस पिलर को लिकडी का और लोहे का और सीमेंट बालू गि लबिया लगाने के बाद इसके उपर cycle का tire है, bike का tire है, आप four wheeler का tire ले सकते हो, ये tire लेके जब ये नीचे आएगा तो ये 5 foot से नीचे आता है, उसी पर फूर्टिंग होती है, जब ये side से climb करेगा चड़ेगा उपर, उस time इस पर फल नहीं आता है, जब ये 5 foot से नीचे मैं आपको बताता हूँ, ये किसान का 200 से 2500 रुपर करत केजी sale होता है, और इसका local market जैसे सुकावाद है, फिरोजावाद है, यहां नहीं है, आगरा है, देली है, बड़े-बड़े city हो में इसका market है, और इस फल का एक खास खूबी ये है, कि ये फल मेडिशन यूज होता है मेडिशन में जैसे आप sugar patient हैं, आप BP patient हैं, आप heart blockage है, heart problem है, इन मेडिशन में यूज किया जाता है, और इसका result भी बहुत अच्छा है, अब तक ये plant का fruit है, वो हमारा देश विदेशों से मगाता है, जिससे इनका खर्चा है वो बहुत अधिक होने की बज़े से, यहां प 400 से 600 रुपई प्रति केजी customer को देते हैं, और इस plant में, इस खेत में, पहले से मेरे में, खेत में दूसरी कोई फसल हुई थी, अर्वी खड़ी हुई थी, जिसकी बज़े से, उसके बाद मैंने इस खेत में मेरे को planning लगा कि मुझे कुछ से में dragon food लगाना चाहिए, कुछ द महीने के बाद जब ये फसल बड़ी हो जाएगी, तब फिर से आपके लिए एक वीडियो लेकर आएंगे, तथा उस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप पौदे खरी सकते हैं, कहां इनको बेचा जाएगा, किस तरह की मिट्टी चाहिए, कितनी लागत आएगी, तथा कितना आप इससे प्रॉफिट कमा सकते हैं, कैसे देखवाल की जाएगी फसल की, खेट से आप तक इसकी पूरी अपडेट हम आपको देंगे, एक महीने बाद आने वाले दूसरे भाग को मिस मत करना, क्योंकि एक्सपर्ट से भी आपको मिलवाया जाएगा, अभी चै झाल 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 झाल, क्योंकि एक बढ़ा हम मिलवाया झाल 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 झाल